टीवी के हिट सीरियल अनुपमा ने rupali ganguly को इंडस्ट्री की टॉप अभिनेत्री बना दिया है। इस सीरियल में rupali ganguly anupama का रोल निभा रही हैं, जो अपनी दमदार एक्टिंग से घर घर में छाई हुई हैं। rupali ganguly सालों से टीवी की दुनिया में सक्रिय हैं। उन्होंने एक्टिंग की दुनिया में नाम कमाने के लिए सबसे पहले बॉलीवुड में अपनी किस्मत आजमाई थी, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। इसके बाद ही वो टीवी में आई। अब rupali ganguly ने अपने स्ट्रगल के दिनों को याद किया है। एक्ट्रेस ने खुलासा किया कि उन्हें कभी किसी अवार्ड शो में भाव नहीं मिलता था। हाल ही में टीवी के सबसे बड़े अवार्ड शो स्टार परिवार अवार्ड 2023 का आयोजन हुआ, जिसमें rupali ganguly light pink colour के हैवी गाउन में रेड कारपेट पर उतरी। इस अवार्ड शो में rupali ganguly ने खूब लाइमलाइट मिली, जिसका जिक्र उन्होंने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में किया है। rupali ganguly ने खुलासा किया कि उन्हें अवार्ड शो में हमेशा साइडलाइन किया जाता था। rupali ganguly ने कहा, करियर के शुरुआती दौर में मुझे कभी किसी ने भाव नहीं दिया। मुझे कभी भी टीवी शोज में मेन लीड के तौर पर काम नहीं मिला। इसके आगे rupali ganguly ने कहा, मैं हमेशा सोचती थी कि एक दिन मैं भी किसी शो की लीड बनूंगी, कोई शो मेरे नाम से चलेगा। यह इंतजार 22 साल के बाद खत्म हुआ, जब राजन शाही मेरे पास सीरियल अनुपमा का ऑफर लेकर आए। सीरियल अनुपमा ने मेरी जिंदगी को हमेशा लिए बदल कर रख दिया। अब तक मैंने बहुत से अवार्ड जमा कर लिए हैं। एक समय था जब मुझे अवार्ड शो से साइडलाइन कर दिया जाता था। अब हर अवार्ड शो में केवल अनुपमा का नाम चलता है। अब अनुपमा अब एक बड़ा नाम बन चुका है। बता दें कि टीवी सीरियल अनुपमा की शुरुआत साल 2020 में हुई थी। तब से ही यह सीरियल टीआरपी की लिस्ट में पहले नंबर पर बना हुआ है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही दिलचस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।